नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। केंद्रीय गृह सचिव का आज राज्यों के साथ बैठक। खबरों के अनुसार केंद्रीय गृह सचिव राजीव गौबा आज 10 बजे सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संक्रमण की स्थिति पर बातचीत करेंगे। इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में राज्यों के मुख्य सचिव और प्रमुख सचिव सम्मिलित होंगे। साथ ही नीति आयोग के सदस्य, गृह मंत्रालय के सचिव, सूचना और प्रसारण मंत्रालय के सचिव भी सम्मिलित होंगे। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के पलामू, गुमला, लोहरदगा, खूंटी, गढ़वा, रांची जिला के कुछ भागों में आज मेघ गरज के साथ वज्रपात की संभावना है। वहीं बीते दिन पलामू, गढ़वा के कुछ भागों में बारिश के साथ बर्फबारी हुई। मौसम विभाग के अनुसार पिछले साल रांची का तापमान 8 मई तक 40.2 डिग्री तक पहुंच गया था, लेकिन वर्तमान वर्ष में 6 से 7 डिग्री की गिरावट है। दिल्ली महाराष्ट्र में नब्बे हजार प्रवासी मजदूर घर वापसी पर बढ़ सकता है खतरा। खबरों के अनुसार झारखंड में अब तक साढ़े पाँच लाख लोगों ने पंजीकरण कराया, जिसमें से नब्बे हजार प्रवासी मजदूर दिल्ली और महाराष्ट्र से हैं। दिल्ली और महाराष्ट्र में संक्रमण का खतरा ज़्यादा है। यदि दिल्ली और महाराष्ट्र से नब्बे हज़ार प्रवासी मजदूर झारखंड वापस आते हैं तो झारखंड में संक्रमण का विस्फोट हो सकता है। ऐसे में राज्य सरकार के पास मजदूरों का फोन लगातार आ रहा है। सरकार को मजदूरों को निकालने में परेशानी हो रही है। झारखंड में आए दो नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो धनबाद जिला से हैं। झारखंड में संक्रमितों की संख्या एक सौ चौवन से बढ़कर एक सौ छप्पन हो गई, जबकि 78 लोग स्वस्थ हुए और तीन की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बासठ हज़ार आठ सौ आठ है, जबकि उन्नीस हज़ार तीन सौ एक लोग स्वस्थ हुए और इक्कीस सौ एक लोगों की मृत्यु हुई। झारखंड में संक्रमण की रफ्तार धीमी। खबरों के अनुसार रांची झारखंड में मरीज तेजी से ठीक हो रहे हैं। उनचालीस पॉइंट चार प्रतिशत मरीज ठीक हो चुके, जो कि पड़ोसी राज्यों की तुलना में ज़्यादा है। ऐसे में सरकार और राज्य दोनों को राहत प्रदान करने वाली खबर है। सीबीएसई बोर्ड टेंथ ट्वेल्थ की कॉपी जांच आज से शुरू। खबरों के अनुसार केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 10 मई से उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन की प्रक्रिया को लागू करने के लिए तैयार है, क्योंकि गृह मंत्रालय ने इस संबंध में संसाधन विकास मंत्रालय के प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दे दी है। तीन हजार मूल्यांकन केंद्रों से उत्तर पुस्तिकाओं की जांच होगी। शिक्षकों के घर पर ही कॉपी पहुंचाया जाएगा, जो उन्हें घरों से ही मूल्यांकन करेंगे। इस प्रक्रिया को 50 दिनों में पूरी करने की उम्मीद है। झारखंड को मिला एक लाख मास्क। खबरों के अनुसार मैत्री के चेयरमैन टी श्रीनिवास राव ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात की। इस दौरान टी श्रीनिवास राव ने संक्रमण की रोकथाम के लिए एक लाख मास्क सरकार को दिया।
वित्त मंत्रालय ने कहा, मजदूरों को रोजगार देना चुनौती। खबरों के अनुसार वित्त मंत्रालय रामेश्वर उरांव ने कहा कि लॉकडाउन ने जीवन शैली को बदल दिया है। अब लोग एक दूसरे से दूरी बना रहे हैं, भय का वातावरण है। लॉकडाउन ने बहुत कुछ सिखाया है। हमें राज्य की अर्थव्यवस्था को देखने की जरूरत है। राज्य की अड़सठ प्रतिशत आबादी कृषि पर आश्रित है। अगर हम इसी क्षेत्र में मजबूत करें तो सभी प्रवासी मजदूर समायोजित हो जाएंगे। सभी को मनरेगा, माइनिंग, बिक्स में काम मिल सकता है। हालांकि यह चुनौतीपूर्ण है। ई पास बनाना हुआ आसान, इकतीस सौ उनसठ आवेदन का पास हुआ जारी। खबरों के अनुसार झारखंड में ई पास बनवाने के लिए लिंक जारी किया गया है, जो कि e pass Jharkhand dot N I C dot in पर आवेदन दे सकते हैं। ई पास बनवाने के लिए अब मोबाइल ओ टी पी की वैधता समाप्त कर दी गई है। साथ ही आवेदन पासवर्ड भी खुद क्रिएट कर सकेंगे। रांची में दो दिनों में कुल सत्तावन सौ अड़तीस आवेदन आए, जिसमें से पंद्रह सौ तेईस आवेदन को रद्द कर दिया गया। इकतीस सौ उनचालीस आवेदन को पास जारी करने की अनुमति दी गई है। सत्रह मई के बाद झारखंड में लॉकडाउन जारी रहेगा या नहीं? खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सत्रह मई के बाद लॉकडाउन बढ़ाने या हटाने के मुद्दे पर कहा कि राज्य में संक्रमण की स्थिति को देखने के बाद ही निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि समय आने पर आकलन किया जाएगा कि कहां लॉकडाउन करना है और कहां नहीं करना है। मुख्यमंत्री ने कहा कि अभी सरकार का फोकस मजदूरों को झारखंड वापस लाने पर है। मजदूर धैर्य बनाए रखें, हम सबको लाएंगे। झारखंड के डॉक्टर, नर्स, पैरामेडिकल कर्मी व कर्मचारी की छुट्टी 30 जून तक रद्द। खबरों के अनुसार संक्रमण को लेकर रिम्स के सभी कर्मचारी की छुट्टी 30 जून तक रद्द कर दी गई है। स्वास्थ्य सचिव ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। उन्होंने आदेश में कहा है कि संक्रमण में स्वास्थ्य कर्मियों की भूमिका अहम हो गई है, इसलिए छुट्टी को रद्द करना पड़ रहा है। झारखंड में शराब की होगी होम डिलीवरी। खबरों के अनुसार झारखंड राज्य में शराब की होम डिलीवरी शुरू हो सकती है। मुख्यमंत्री ने उत्पाद विभाग को होम डिलीवरी करने की योजना पर काम करने का निर्देश दिया है। लॉकडाउन के कारण राज्य में शराब की बिक्री बंद है, जिससे सरकार को राजस्व का बड़ा नुकसान उठाना पड़ रहा है। ऐसे में मुख्यमंत्री के निर्देश मिलने के बाद उत्पाद विभाग ने शराब की होम डिलीवरी करने से संबंधित प्रस्ताव का कार्य शुरू कर दिया है। जैक ने कॉपी जांच की तैयारी पूरी की, सरकार से मांगी अनुमति। खबरों के अनुसार जैक ने मैट्रिक व इंटर कॉपी की जांच की तैयारी पूरी कर ली है। जैक ने मूल्यांकन शुरू करने के लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग को पत्र लिखा है। सरकार से अनुमति मिलने के बाद कॉपी जांच शुरू की जाएगी। केंद्र जांच को लेकर सड़सठ केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन सुनिश्चित किया जाएगा।
गुमला जिला के किसानों के 36 एकड़ की तरबूज बर्बाद। खबरों के अनुसार लॉकडाउन के कारण गुमला जिला के किसान त्राहिमाम कर रहे हैं। किसानों ने 36 एकड़ जमीन में तरबूज की खेती की थी, जो लॉकडाउन की वजह से कोई व्यापारी तरबूज खरीदने नहीं आया। अब किसान बुरी तरह फंस गए हैं। एक जून से खुलेंगी झारखंड के सरकारी विद्यालय। खबरों के अनुसार राज्य में नए शैक्षणिक सत्र के विद्यालय खोलने को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने दिशा निर्देश जारी किया है। विभाग ने सभी जिलों का निर्देश भेजा है। पत्र में कहा गया है कि राज्य में विद्यालय एक जून से खोले जाएंगे, पर सभी कक्षाओं का संचालन नहीं किया जाएगा। एक जून से आठवीं, दसवीं व बारहवीं की कक्षाएं चलेगी। शेष कक्षाओं का संचालन पंद्रह जून से होगा। रांची के हिंद पीढ़ी में बटेगा मुख्यमंत्री आहार। खबरों के अनुसार हिंद पीढ़ी में मुख्यमंत्री आहार का वितरण मंगलवार को किया जाएगा। पैकेट सामग्री तैयार नहीं होने के कारण तीन दिनों से सामग्री वितरण नहीं हो रहा है। अब तक हिंद पीढ़ी में निन्यानवे सौ अस्सी पैकेट का वितरण किया जा चुका है और लगभग तीन से चार हजार पैकेट का वितरण किया जाएगा। बिजली बिल नहीं भर रहे उपभोक्ता। खबरों के अनुसार राजधानी में बिजली सेवाओं में कमी हो सकती है, क्योंकि लॉकडाउन के दौरान बिजली का उपभोक्ता बिल भुगतान नहीं कर पा रहे, जिससे झारखंड बिजली वितरण निगम को प्रत्येक महीने लाखों रुपए का मुआवजा उठाना पड़ रहा है। पलामू जिला के तीन लोगों ने संक्रमण से जीता जंग। सूत्रों के अनुसार पलामू के तीन मरीजों ने इस जंग को जीतकर पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गए हैं। तीनों की जांच रिपोर्ट तीसरी बार निगेटिव आने के बाद उन्हें हॉस्पिटल से छुट्टी दे दी गई है। जमशेदपुर के नंदिता बनी इंटरनेट सेंसेशन। खबरों के अनुसार जमशेदपुर की रहने वाली नंदिता श्रीवास्तव इंटरनेट की नई सेंसेशन है। नंदिता को मीडिया ऐप वीमेट पर अढ़ाई लाख लोग फॉलो करते हैं। नंदिता ऐप की पंद्रह टॉप क्रिएटर में से एक है। नंदिता घर बैठे बनो लाखपति पर विजेता चुनी गई है। इनको पाँच लाख रुपए का पुरस्कार मिला है। गुमला जिला में सेना के जवान नक्सलियों व संक्रमण को योग से हरा रहे। खबरों के अनुसार संक्रमण से हथियार से नहीं लड़ा जा सकता, इससे बचने के लिए शरीर को स्वस्थ रखना होगा। इसलिए गुमला जिला में सेना के जवान सीआरपीएफ योग कर रहे हैं। जूता चप्पल के दुकान खोलने पर केस। खबरों के अनुसार लॉकडाउन का उल्लंघन कर रांची के दुकानदार दुकान खोलकर जूता चप्पल व कपड़ा बेच रहा था, जिस क्रम में पुलिस प्रशासन पहुंचकर केस दर्ज किया है। प्रशासन के अनुसार दुकान की शटर आधी खुली थी और वहां लोग खड़े थे। इसके बाद दुकान को बंद कर केस दर्ज किया गया है।
धनबाद से दो नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है। दोनों मरीज धनबाद के हैं और रिश्ते में मां बेटे हैं। दोनों लॉकडाउन में मुंबई में फंस गए थे। अभी दो दिन पहले धनबाद लौटे हैं। बेटा अपनी मां का इलाज कराने मुंबई लेकर गया था। गढ़वा में 20 संक्रमण पॉजिटिव को मेराल अस्पताल में कराया गया भर्ती। खबरों के अनुसार 9 मई को पॉजिटिव पाए गए 20 लोगों को मेराल प्रखंड मुख्यालय स्थित Jyoti nursing and research centre अस्पताल में भर्ती किया गया। सभी दूसरे राज्यों से गढ़वा लौटे थे। व्यवसाय जगत के कुछ सेक्टर को खोलना जरूरी। खबरों के अनुसार झारखंड चेंबर अध्यक्ष कुणाल ने कहा कि व्यवसाय जगत के कुछ सेक्टर को खोलना जरूरी है। राजधानी के कई प्रतिष्ठानों से ही प्रदेश के विभिन्न जिलों में इलेक्ट्रॉनिक, कपड़ा आदि सामान जाते हैं। दुकानें बंद होने से प्रदेश के अन्य जिलों में कठिनाई हो रही है। केरल और पश्चिम बंगाल में फंसे 500 से अधिक मजदूर और महिलाओं ने घर वापसी की गुहार झारखंड सरकार से की। उनका कहना है कि एक हज़ार रुपये की सहायता राशि समाप्त हो चुका है। ऐसे में हमें यहाँ रहना मुश्किल हो रहा है। सरकार जल्द हमें अपना घर बुलाए। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank.